हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आमिर खान और आप देख रहे हैं Legal Affairs. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Legal Affairs पर। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जो sapindarelationship और जो Degrees of Prohibited Relationship है उनके कुछ मैं आपको इलस्ट्रेशंस, एग्जांपल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो पहले मैं आपको बता देता हूं और रिकॉल करा देता हूं कि sapindarelationship होता क्या है। तो आप इसके Hindu Marriage Act के section 3 clause F clause 1 में पाएंगे कि sapindarelationship में आते हैं कि दो, two persons are said to be within within the sapindarelationship when they when one is the lineal ascendant of the other. कि दो व्यक्ति सपिंड नातेदारी में जब कहे जाएंगे जब एक दूसरे का असेंडेंट हो और क्लोज टू में है। Two two persons are said to be sapindas when both they have the common ancestor. और दूसरे क्लोज में कहता है कि दोनों ही पर्सन Sapindarelationship में सपिंड नातेदारी में जब कहे जाएंगे जब दोनों के कॉमन एंसेस्टर सपिंड नातेदारी में आते हों। तो इसमें है फादर की जो साइड है उससे फाइव, पाँच पीढ़ी ऊपर तक जो sapindarelationship में आएंगे और मदर की साइड से तीन पीढ़ी तक। तो मैं आपको ये एग्जांपल बताने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें जो Degrees of Prohibited Relationship है उसमें हम पहले लेके चलेंगे मेल की साइड से कि मेल जो होते हैं उनके कौन-कौन जो रिलेटिव हैं वो उसके Degrees of Prohibited Relationship में यानी कि प्रतिषिद्ध नातेदारी में आएंगे। फर्स्ट है मदर यानी कि माता, सेकंड डॉटर यानी कि बेटी। तो जो प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप और जो sapindarelationship होती है उसमें मैरिज नहीं हो सकती है और अगर मैरिज हो जाती है तो मैरिज लीगल नहीं है, वो मैरिज वॉइड होगी, वॉइड एब इनिशियो। तो इसमें थर्ड जो है वो है फादर्स मदर यानी कि ग्रैंड मदर दादी। फोर्थ है मदर्स मदर यानी कि नानी, ये, ये भी प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में आते हैं, सपिंड नातेदारी में आते हैं। उसके बाद है सन्स डॉटर यानी कि पोती। Another example is daughter's daughter यानी नवासी। उसके बाद सिस्टर, वाइफ्स मदर। अब जो वाइफ्स मदर है उन उसका मीनिंग है मदर इन लॉ यानी कि जो आपकी सास है आप उनसे भी मैरिज नहीं कर सकते हो क्योंकि वो भी आपसे प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में आती हैं और sapindarelationship में आती है। उसके बाद है वाइफ्स डॉटर। अब यहाँ से आप पूछना चाहोगे, आपके मन में सवाल आएगा कि वाइफ्स डॉटर तो आपकी ही डॉटर होगी, तो मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ कि ये आपकी कॉमन डॉटर नहीं है, ये आपकी स्टेप डॉटर है यानी कि सौतेली बेटी है, तो आप उससे भी मैरिज नहीं कर सकते हो। उसके बाद है फादर्स वाइफ। यहाँ पर फादर्स वाइफ का मीनिंग जो है स्टेप मदर यानी कि सौतेली माँ। सन्स वाइफ यानी पुत्रवधू, उनसे भी आप मैरिज नहीं कर सकते हो, वो भी Sapinda relationship में आते हैं। फादर्स फादर्स वाइफ यानी कि दादी पर सौतेली दादी, मदर्स फादर्स वाइफ यानी कि नानी सौतेली नानी, वाइफ फादर्स मदर यानी कि पत्नी की दादी, दादी सास जो हैं वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आती है। वाइफ्स मदर्स मदर पत्नी की नानी यानी कि नानी सास, वाइफ सन्स डॉटर। अब यहाँ पर आप पूछना चाहेंगे कि वाइफ का सन तो आपका खुद का सन होगा, पर मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ कि जो बात की जा रही है वो सौतेले बेटे के रिगार्डिंग की जा रही है और वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएगा। उसके बाद है सन्स सन्स वाइफ यानी पोते की वधू, उस, आ, वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएगी। डॉटर सन्स वाइफ नवासे की वधू जो है वो भी sapinda relationship में आएगी। फादर सिस्टर यानी बुआ या फूफी वो प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएंगे। मदर्स वाइफ यानी मौसी जो है आपकी, उनसे भी आप मैरिज नहीं कर सकते हो क्योंकि वो भी sapinda relationship और dig-, अ, Prohibiteddegreesofrelationship में आती हैं। उसके बाद ब्रदर्स डॉटर यानी नाइसी आपकी भतीजी जो है और सिस्टर्स डॉटर जो भांजी है उनसे भी आप मैरिज नहीं कर सकते हो, वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आती हैं। तो ये सारे जो थे ये मैन के लिए थे, एक मेल के लिए थे कि कौन कौन से, अम, जो ऐसे रिलेशन हैं जो कि Prohibiteddegreesofrelationship या सपिंड नातेदारी में आते हैं, वो मैंने आपको बता दिए हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ फीमेल के रिगार्डिंग, अ, वो प्रोहिबिटेड डिग्रीज जिनमें वो मैरिज नहीं कर सकती हैं और जिनमें मैरिड, अ, मैरिज जो है वो वॉइड है। अब आप इसमें देख सकते हैं फीमेल जो है, फीमेल फादर से, अ, के वो प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं, उनके सन यानी पुत्र या बेटा वो प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। फादर्स फादर यानी ग्रैंडफादर दादा हैं वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। मदर्स फादर यानी ग्रैंडपा नाना वो प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। सन सन यानी ग्रैंडसन जो पोता है वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आता है, उनसे वो उनसे भी, अ, मैरिज नहीं कर सकते हैं। और डॉटर सन जो है नवासा उनसे भी आप, अ, मैरिज नहीं कर सकते हैं, वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। ब्रदर हस्बैंड्स फादर यानी जो ससुर हैं आपके फादर इन लॉ वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। उसके बाद, अ, अनदर जो है वो हस्बैंड सन यानी स्टेप सन जो है आपका सौतेला पुत्र, अ, उसके बाद मदर्स हस्बैंड यानी कि जो आपके स्टेप फादर हैं सौतेले पिता है वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। डॉटर्स हस्बैंड यानी कि सन इन लॉ दामाद जो हैं वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएंगे। फादर्स मदर्स हस्बैंड यानी जो सौतेले दादा हैं वो मदर्स मदर्स हस्बैंड सौतेले नाना, हस्बैंड फादर्स फादर पति के दादा यानी जो दादा ससुर हैं वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएंगे, उनसे भी आप मैरिज नहीं कर सकते हो क्योंकि वो वॉइड है, वो आपके Sapinda relationship और प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। उसके बाद आता है हस्बैंड्स मदर्स फादर, यानी पति के नाना जो हैं वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आते हैं। हस्बैंड सन सन, सौतेले बेटे का बेटा यानी जो आपका सौतेले पोता है वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएगा। सन्स डॉटर्स हस्बैंड, पोती का जो पति है वो भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएगा। Husbands daughter sons, daughters daughters husband, नवासी का पति, फादर्स ब्रदर जो आपके चाचा हैं ताऊ हैं वो भी प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएंगे। मदर्स ब्रदर मामा जो हैं, ब्रदर सन भतीजा, सिस्टर सन भांजा, ये भी आपके प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में आएंगे एक फीमेल के, और इनमें वो मैरिज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये Degrees of Prohibited Relationship में आते हैं। ये जो मैंने अभी तक आपको बताया था ये सब फर्स्ट क्लोज में से थे कि वो आपके लीनियन असेंडेंट हों। अब ये दूसरा क्लोज जो था section 3 clause F clause sub clause 2 में जो था कि आपका कॉमन एंसेस्टर भी है अगर दोनों का, तो भी आपकी मैरिज पॉसिबल नहीं है, तो भी आप अगर आप मैरिज कर लेते हैं तो वो मैरिज वॉइड होगी, लीगल नहीं होगी। तो इसमें मैं आपको पहले बताना चाहूँगा, एज एन एग्जांपल आप देख रहे हैं कि कॉमन मी यानी कि मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ कि मैं हूँ और मेरा ब्रदर या सिस्टर है, तो हम दोनों क्या होंगे, आ, हमारे कॉमन एंसेस्टर हैं, हम दोनों सिबलिंग्स हैं। उसके बाद नंबर आता है आ, कि मेरे चाइल्ड या मेरे ब्रदर्स या सिस्टर का चाइल्ड वो फर्स्ट कज़न्स होंगे। अब आप यहाँ से एग्जांपल लीजिए कि मैं और मेरे ब्रदर का चाइल्ड है, हम दोनों तो हम दोनों के कॉमन एंसेस्टर है, क्योंकि मेरे जो हैं वो दादा, मेरे जो पिता हैं वो मेरे ब्रदर के दादा लगेंगे, तो इस वजह से मेरे ब्रदर का जो सन है उसके दादा, और मुझसे तो वो फर्स्ट RELATIONSHIP में है मेरे जो पेरेंट है, बट उससे जो है वो सेकंड दूसरी पीढ़ी में आ जाएंगे। अब यहाँ आप देख ही सकते हैं जो ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड है वो थर्ड और ये सेकंड कज़न्स कहलाएंगे, और ग्रेट ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड जो हैं वो थर्ड कज़न कहलाएंगे। अब आप यहाँ इसमें देख सकते हैं कि अगर मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ मेरा, तो मेरे फादर जो मैं हूँ, मुझे यहाँ पे फर्स्ट पहली पीढ़ी गिना जाएगा, और मेरे फादर जो है वो सेकंड पीढ़ी में आएंगे, थर्ड जो है ग्रैंडफादर, फोर्थ जो है ग्रेट ग्रैंडफादर। अब यहाँ से दूसरा एग्जाम, दूसरी साइड जो मैंने इसमें आपको दिख ही रहा होगा उसमें डॉटर है, यानी कि जो मेरे परदादा है उनकी बेटी, यानी कि मेरे दादाजी की बहन है, और वो मेरे मुझसे प्रोहिबिटेड RELATIONSHIP में होंगी क्योंकि हम हमारे कॉमन एंसेस्टर है within the 5 degrees of relationship. उसके बाद डॉटर, उनकी जो डॉटर होगी वो भी, क्योंकि मुझसे जो मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर होंगे वो फोर्थ चौथी डिग्री में आएंगे और जो मेरे ग्रैंड ग्रेट ग्रैंडफादर की जो डॉटर हैं उनसे वो फर्स्ट सेकंड जनरेशन में आएंगे। अब यहाँ से आप नीचे देखेंगे जो गर्ल जो है उससे भी वो फोर्थ जनरेशन में आएंगे, इसलिए हमारी मैरिज जो है पॉसिबल नहीं हो पॉसिबल नहीं है और वो मैरिज अगर होती है तो वो मैरिज वॉइड होगी। तो मुझे लग आ, तो मेरा मानना है कि आपको ये एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे कि कौन कौन सी जो रिलेशनशिप है वो Prohibiteddegreesofrelationship में आते हैं और Sapindarelationship में आते हैं कि जिनमें मैरिज पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप हमारे आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और आ, आप हमारे फेसबुक पेज Legal Affairs को भी सब लाइक कीजिए। Thank you.